मेरे प्यारे दोस्तों, आज है एक अक्टूबर और महीने का पहला दिन है और पहले दिन को ही हमने टारगेट सेट करना है और अंतिम जो इकतीस अक्टूबर होगा तब तक अपने टारगेट को इस तरीके से हैंडल करते हुए चलना है जिससे कि प्रत्येक दिन छोटे-छोटे टारगेट को सेट करते हुए और उनको कंप्लीट करते हुए एक मोटिवेशन के साथ अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके। तो स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपका आपके अपने YouTube channel Shri Educators पर। मैं विजय संगल प्रत्येक दिन लेके आता हूं आपके लिए न्यूज इंपॉर्टेंट एडिटोरियल एनालिसिस या फिर IMPORTANT NEWS ANALYSIS, जिसके माध्यम से हम किसी विशेष टॉपिक पर विस्तारपूर्वक चर्चा करने के माध्यम से उसका बेसिक और फैक्चुअल पॉइंट सभी तरीके से सभी एंगल को जानने का प्रयास करते हैं और जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट होता है या एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण भी रहता है, चाहे वो मेंस हो या प्रारंभिक परीक्षा हो या फिर इंटरव्यू की दृष्टि से बात करें तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए हम अपना ये छोटा सा लेक्चर या सेशन आयोजित करते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो सेशन रहने वाला है वो Make In India को लेकर है, क्योंकि अभी 25 सितंबर 2024 को भारत के अंदर एक योजना है, स्कीम है जो कि Make In India है, उसको 10 साल पूरे हो चुके हैं। यहाँ से क्वेश्चन मेंस में भी, मेंस की दृष्टि से भी, इंटरव्यू की दृष्टि और प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए बनने की पूर्णतः संभावना है, क्योंकि किसी विशेष स्कीम को लेकर 10 वर्ष कंप्लीट हुए हैं और इससे 10 वर्ष पहले तक भारत जो लगभग सुई से लेके, मतलब कि जो कभी सुई से लेकर मशीनरी तक आयात करने के लिए विवश था, तो जो ये अब 10 वर्ष हुए हैं Make In India को लेकर, वर्तमान समय की बात यह है कि मोबाइल से लेकर भारत मिसाइल तक निर्यात कर रहा है। और इस उपलब्धि का जो मेन है वो है Make In India, जिसका एक अहम योगदान रहा है, जो कि 25 सितंबर 2014 को शुरू की गई थी। इस योजना के 10 साल कंप्लीट हो चुके हैं और इस अवधि की बात करें, इस अवधि में देश के अंदर जो एफडीआई आया है, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, बोले तो देश के अंदर प्रत्यक्ष विदेशी निवेश लगभग 119% बढ़ा भी है। और कारोबारी सुगमता के मोर्चे पर बात करें तो भारत ने एक लंबी छलांग लगाकर अपना विश्व के अंदर तिरसठवां स्थान भी पहुंच गया है, यानी बना लिया। जबकि मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने और उसके अनुरूप लक्ष्य रोजगार पैदा करने में इसने अभी काफी सफलता हासिल नहीं की है। फिर भी जो हमारे विशेषज्ञ हैं उनका मानना यह है कि मैन्युफैक्चरिंग का मजबूत इकोसिस्टम तैयार करने के लिए 10 वर्ष अभी पर्याप्त समय नहीं है, इसको और समय देना होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, Make In India की जो मौजूदा स्थिति है और चुनौती है उसको लेकर ही आज का हमारा ये पूरा का पूरा सेशन रहने वाला है। देखिए, Make In India जो है कहीं ना कहीं आने वाला टाइम जो हमारा 100 यानी कि 100वीं सालगिरह मनाएंगे अपने आज़ादी की, और उस दौरान हमें विकसित राष्ट्र की कैटेगरी में शामिल भी होना है, तो उसमें ये जो Make In India है ये अहम रोल अदा करेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि मैं बात करूं मैन्युफैक्चरिंग के अंदर पिछले 8 वर्षों के दौरान यानी 2014 से 2022 के मध्य लगभग मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में 57% की वृद्धि हुई है निवेश को लेकर। और वहीं बात करें PLI से जुड़े निवेश के बारे में तो 12 लाख करोड़ तक पहुंच गया है और इसके माध्यम से उत्पादन भी इतना पहुंच गया है। तो देखिए, एक ने एम एस मनी द्वारा जो कि पर्यटन डालाइट इंडिया के सदस्य हैं, इनके द्वारा अपनी विचार व्यक्त किए गए कि श्रम सुधारों से ही बढ़ेगी मैन्युफैक्चरिंग की रफ्तार। और इन्होंने बताया कि जो Make In India पहल ने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में गिरावट को थामने और मैन्युफैक्चरिंग जो, जो बेस है उसका विस्तार करने में अपनी अहम भूमिका निभाई है और देश में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से तेजी से विकास करे, इसके लिए मतलब कि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है अगर उसे तेजी से विकास करना है तो कहीं ना कहीं हमें जो ये श्रम सुधार कानून है इनको लागू करना होगा और ये आवश्यक एक शर्त भी है। दूसरा फिर जो हमारे विवेक देवरॉय जी हैं यानी कि इकोनॉमिस्ट हैं, और आदित्य सिन्हा जी जो कि इकोनॉमिक एडवाइजर हैं, इनके द्वारा भी बताया गया जो Make In India पहल है इसकी सफलता काफी हद तक इस बात पर निर्भर करती है कि जो आने वाली पीढ़ी है, जो आने वाली पीढ़ी के जो सुधार हैं उनको लागू, जो पीढ़ी है वो इन सुधारों को लागू करते हैं या नहीं। अगर सुधार नहीं करेंगे तो ये कहना मुश्किल है कि राज्य अपने राज्य के अंदर निवेश को आकर्षित कर पाएंगे, क्योंकि भैया सुधार कर पाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा दिखा पाएंगे या कुछ रिफॉर्म लेकर आएंगे, तभी इन्वेस्टर उस क्षेत्र में इन्वेस्ट करने के लिए आतुर होगा। तो कहने का तात्पर्य यही है कि आज हम अपने इस प्यारे से सेशन में Make In India को लेकर अच्छे से चर्चा करने वाले हैं और इसकी चुनौतियां और उपलब्धियों पर भी चर्चा करने वाले हैं और समझने का प्रयास करेंगे दो स्कीम यानी दो इनिशिएटिव के बारे में, Make In India साथ ही PLI SCHEME के बारे में। तो स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Shri Educators पर।
तो दोस्तों, सबसे पहले आज हम Make In India पहल के बारे में चर्चा करने वाले हैं, यानी Make In India इनिशिएटिव। इसके जो इंट्रोडक्शन है उस पर भी चर्चा करेंगे, इसके मोटिव क्या है यानी उद्देश्य क्या है इस पर भी चर्चा करेंगे, और इसके द्वारा क्या क्या इनिशिएटिव ले लाए गए हैं इस पर अच्छे से चर्चा करते हैं। देखिए, परिचय में बताया गया कि वर्ष 2014 यानी 25 सितंबर 2014 को इसे लॉन्च किया गया। यानी Make In India का मुख्य उद्देश्य क्या था कि देश को विश्व वैश्विक तौर पर आगे ले जाया जा सके। किस तौर पे? विनिर्माण के क्षेत्र में और निवेश के क्षेत्र में, कि भारत के अंदर निवेश को आकर्षित करने और विनिर्माण क्षेत्र को वैश्विक स्तर के लेवल यानी कि जो ग्लोबलाइजेशन है यानी ग्लोबल है उसके लेवल पर लाया जा सके। देखिए, हर एक कंट्री के अंदर इकोनॉमी जो बूस्ट होती है वो यानी कि जो मूल है वो थ्री स्टेप के माध्यम से होता है, प्राथमिक, सेकेंडरी और टर्सरी। प्राथमिक सेक्टर जो होता है हमारा वो होता है एग्रीकल्चर यानी रॉ मटेरियल को लेकर। एग्रीकल्चर बोले तो प्राथमिक क्षेत्र जिसमें हमें रॉ मटेरियल प्राप्त होता है। और सेकेंडरी होता है हमारा मैन्युफैक्चरिंग, जहां पर हमारा जैसे कि इंडस्ट्रीज, कंपनीज, जहां से हमारा माल तैयार होता है, उस रॉ मटेरियल को अच्छे से मतलब कि तैयार किया जाता है, पकाया जाता है। फिर उसके पश्चात थर्ड सेक्टर आता है हमारा सर्विस सेक्टर, जिसके माध्यम से हम सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे देश के अंदर वर्ष 2014 से पहले क्या होता था कि प्राइमरी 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 से डायरेक्ट हम सर्विस सेक्टर पर जंप किए थे, है ना। जबकि हमें जो हमारा जो अभी वर्तमान समय में मैन्युफैक्चरिंग पर ध्यान आकर्षित किया हुआ है, तो सबसे ज्यादा प्राइमरी के पश्चात सेकेंडरी, सेकेंडरी के पश्चात टर्सरी, ऐसे क्रम से चलना होता है। परंतु क्या हुआ, प्राइमरी से डायरेक्ट जंप किया टर्सरी पर। 2014 25 सितंबर को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा पहली बार कोई एक स्कीम लेके आई गई Make In India, जिसके माध्यम से देश के अंदर मैन्युफैक्चरिंग को यानी सेकंड सेक्टर को फोकस किया जाएगा, जिसके माध्यम से सबसे ज्यादा देखिए मैन्युफैक्चरिंग में स्किल और अनस्किल लेबर काम आती है, है ना। और जॉब क्रिएटर की भूमिका में भी मैन्युफैक्चरिंग सबसे अग्रणी अपना योगदान देता है। जो मैन्युफैक्चरिंग है मतलब कि जहां पर विनिर्माण क्षेत्र है, विनिर्माण में हर प्रकार के मतलब कि अगर कंपनी इंडस्ट्री बननी है तो मेरे प्यारे दोस्तों वहां पर सबसे पहले तो एक बिल्डिंग निर्माण करेंगे। बिल्डिंग निर्माण करने के लिए वहां पर अनस्किल्ड लेबर चाहिएगी, अनस्किल्ड लेबर को रोजगार मिलेगा, और जब बिल्डिंग तैयार हो जाएगी तो वहां पर भी अनस्किल्ड प्लस स्किल जो एम्प्लॉयमेंट होंगे उनको एम्प्लॉय यानी कि रोजगार प्राप्त होगा, और ऐसे रोजगार प्राप्त होगा तो उन्हें सैलरी मिलेगी, सैलरी मिलेगी तो वो अपनी सैलरी का सदुपयोग कर अपने देश की इकोनॉमी में सहयोग प्रदान करेंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है इसे बूस्ट करने के लिए और ग्लोबल लेवल पर अपनी एक साख बनाने के लिए भारत के अंदर 25 सितंबर 2014 को पहली बार एक योजना लाई गई, Make In India इनिशिएटिव। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से भली भांति समझ में आया होगा। तो ये 2014 में लॉन्च की गई। उद्देश्य क्या है? देश को अग्रणी वैश्विक विनिर्माण और निवेश गंतव्य में बदलना है, और इसका नेतृत्व जो करने वाला है वो उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग यानी department for promotion of industry and internal trade DPIIT और वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के माध्यम से भारत सरकार, मतलब कि जो ये हमारा DPIIT विभाग है, department of for promotion of industry and internal trade जो है ये वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन है, जो कि भारत सरकार द्वारा किया जा रहा है Make In India की, मतलब कि इसको अपने अंडर में। और यह है पहल दुनिया भर के संभावित निवेशकों और भागीदारों को, यानी इन्वेस्टमेंट और पार्टनरशिप जो है उनको न्यू इंडिया की, मतलब कि वर्तमान का भारत कैसा है, नया भारत है, उसकी विकास गाथा में भाग लेने के लिए सभी को खुला निमंत्रण दिया गया, जो इन्वेस्टर्स हैं और जो अपनी भागीदारी निभाना चाहते हैं नए भारत के निर्माण में या विकास में। Make In India ने 27 क्षेत्रों में पर्याप्त उपलब्धि हासिल की है और इनमें विनिर्माण और सेवाओं के रणनीतिक क्षेत्र भी शामिल है। मैंने बताया अभी विनिर्माण बोले तो मैन्युफैक्चरिंग और सेवाएं बोले तो सर्विस सेक्टर। क्लियर है ना? तो अब बात करते हैं उद्देश्यों के बारे में कि उद्देश्य क्या है, और फिर इसके चार प्रमुख स्तंभ भी हैं, इन पर भी हम अच्छे से विस्तार पूर्वक चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। आज उद्देश्य क्या है Make In India के, कि नए औद्योगिकरण के लिए विदेशी निवेश को आकर्षित करना, मतलब कि अपने देश के अंदर विदेशी निवेश यानी नए इंडस्ट्रियलाइजेशन को लेकर जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उससे अट्रैक्ट करना है, और चीन से आगे निकलने के लिए भारत में पहले से मौजूद जो उद्योग है उनको आद, उनके आधार का विकास यानी डेवलपमेंट करना है। और मध्यावधि में विनिर्माण क्षेत्र की जो की वृद्धि को, मध्यावधि में जो मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र है उसकी वृद्धि को 12 से 14 प्रतिशत वार्षिक करने का लक्ष्य रखा गया है। इसका उद्देश्य में देश के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है यानी विनिर्माण क्षेत्र की हिस्सेदारी को वर्ष 2022 तक 16 प्रतिशत से बढ़ाकर 25 प्रतिशत करना था। वर्ष 2022 तक 100 मिलियन अतिरिक्त रोजगार सृजित करना था।
निर्यात आधारित विकास को बढ़ावा देना था। देखिए, निर्यात आधारित विकास, अगर भारत अपने देश के अंदर प्रोडक्शन या फिर उत्पादन एक्स्ट्रा करता है तो जाहिर सी बात है उसकी आयात पर से यानी इंपोर्ट पर से डिपेंडेंसी खत्म होगी और एक्सपोर्ट पर फोकस करेगा यानी निर्यात पर फोकस करेगा। जैसे कि वर्तमान समय में भारत मोबाइल से लेके मिसाइल तक क्या कर रहा है, निर्यात कर रहा है। कभी भारत मजबूर होता था सुई से लेके मशीन तक आयात करने के लिए, परंतु वर्तमान समय नए भारत का है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए भारत के जो वर्तमान समय में प्रधानमंत्री जी हैं, अपने पहले टर्म के अंतर्गत 25 सितंबर 2014 को Make In India इनिशिएटिव लाया गया था। उम्मीद है आपको भली भांति समझ आ रहा होगा दोस्तों। अब इसके चार प्रमुख स्तंभ हैं, अब ये देखने का प्रयास करते हैं। तो जैसे कि नई प्रक्रियाएं, नई प्रक्रियाएं बोले तो Make In India उद्यमिता को बढ़ाने यानी एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने हेतु ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को एकमात्र सबसे महत्वपूर्ण कारक के रूप में मान्यता प्रदान करती है, जिसके लिए पहले ही कहीं पहले की जा चुकी है। इसका मोटिव है व्यवसाय की संपूर्ण अवधि में इस क्षेत्र को लाइसेंस और विनियमन से मुक्ति करना है। क्लियर, यानी नई प्रक्रियाएं ला, लागू करना, फिर नई अवसर रचनाएं क्रिएट करना। इस क्षेत्र का विस्तार करने के लिए सरकार ने औद्योगिक गलियारों का निर्माण किया है, यानी इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रियल एरिया यानी इंडस्ट्रियल गलियारा कॉरिडोर का निर्माण किया, मौजूदा बुनियादी ढांचे का उन्नयन किया और त्वरित पंजीकरण प्रक्रिया प्रदान करने की योजना बनाई है, मतलब कि तेजी के साथ रजिस्ट्रेशन सिस्टम स्टार्ट किया है। ऐसे ही नए क्षेत्र की बात करें, जैसे Make In India द्वारा विनिर्माण क्षेत्र, बुनियादी ढांचे यानी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, साथ ही सेवा गतिविधियों के लिए 27 उद्योगों की पहचान की गई है तथा एक इंटरेक्टिव वेब पेज एवं पैम्पलेट पैम्फलेट के माध्यम से इस संबंध में व्यापक जानकारी प्रदान की जा रही है। एक है नई सोच उत्पन्न करना। Make In India पहल मूल रूप से व्यवसाय के साथ साथ सरकार के काम करने के तरीकों को बदलना चाहती है। सरकार देश की अर्थव्यवस्था को विकसित करने के लिए विभिन्न उद्योगों के साथ साझेदारी करेगी और देखिए सरकार जो है देश की अर्थव्यवस्था को डेवलप करने के लिए क्या करेगी, विभिन्न उद्योगों के साथ साझेदारी यानी पार्टनरशिप करेगी और नियामक के रूप में, नियामक के रुख की बजाय, सॉरी रेगुलेटर के बजाय एक सुविधाजनक तरीका अपनाएगी जिससे कि फैसिलिटी प्रोवाइड करा सके। फिर आता है क्या परिणाम रहा भैया इसका, परिणाम भी तो देखना है हमें। देखिए परिणाम की बात करें जस्ट ए मिनट, जो एफडी देखिए परिणाम क्या है, एफडीआई जो है, एफडीआई फ्लो वो भारत के अंदर खुल के आएगा, यानी विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए भारत सरकार ने एक उदार और खुली नीति लागू की है जो स्वचालित मार्ग के माध्यम से अधिकांश क्षेत्रों को एफडीआई के लिए सुलभ बनाती है, ठीक है ना। और वर्ष 2014-15 में भारत में एफडीआई जो था, जो एफडीआई फ्लो था वो पैंतालीस दशमलव एक पाँच अरब डॉलर अरब अमेरिकी डॉलर था। तब से लेकर लगातार आठ वर्षों के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा है। अब 21-22 में बात करें, अब अब तक का सबसे तिरासी दशमलव यानी तिरासी दशमलव छह बिलियन डॉलर अमेरिकी डॉलर एफडीआई दर्ज किया गया। ये 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं, जबकि वर्तमान समय में जो एफडीआई फ्लो है वो 119% बढ़ा है, यानी जो पैंतालीस दशमलव एक पांच अरब अमेरिकी डॉलर था इसका एक सौ उन्नीस दस एक सौ उन्नीस प्रतिशत इंक्रीमेंट हुआ, इतना तेजी से आया है जो हमारा ये दशक गया है। आर्थिक सुधारों और पिछले वर्षों 2022-23 में व्यापार करने में सुगमता के परिणाम स्वरूप वर्तमान वित्त वर्ष के दौरान भारत जो एफडीआई है उसमें हंड्रेड प्रति हंड्रेड बिलियन अमेरिकी डॉलर के लक्ष्य को प्राप्त करने की ओर अग्रसर है और कर भी लिया है। अब बात करते हैं PLI यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव यानी उत्पादन संबंध प्रोत्साहन। ये है चौदह प्रमुख विनिर्माण क्षेत्रों में प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव योजनाओं को Make In India पहल को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2020-21 में लॉन्च किया गया था। अब हम इससे नेक्स्ट स्लाइड में PLI योजना पर ही भी चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। अब इसके लिए देखिए संबंध पहले क्या क्या हैं कि मतलब इसके माध्यम से कौन कौन सी पहले की गई हैं, जैसे कि राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली यानी सिंगल यानी national single window system, PM Gati Shakti कार्यक्रम यानी कि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने हेतु। देखिए एक तो हो गया आधारभूत संरचना यानी कि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट तैयार करना जो कि पीएम गति शक्ति कार्यक्रम के माध्यम से। फिर राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली, इसके माध्यम से क्या है, लाइसेंस प्रक्रिया, रजिस्ट्रेशन संबंधी ये जो है इनका आसान बनाना है। फिर एक जिला एक उत्पाद यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को लेकर ये पहल शुरू की गई कि प्रत्येक जिले के अंदर कोई स्पेशल कोई प्रोडक्ट होगा जिसको उसको मान्यता प्रदान की जाएगी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की। सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के निर्माण की योजना भी इसके माध्यम से लाई गई और अभी हाल में ही सेमिकॉन 2024 इनिशिएटिव लाया जा रहा है, जिससे कि विश्व के अंदर सेमिकॉन का हम सेमीकंडक्टर चिप जो है वो भारत के अंदर निर्माण होकर क्या होना चाहिए, भारत अब विश्व को निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट कर सके यानी ना कि इंपोर्ट कर सके।
विश्व अर्थव्यवस्था में सेमीकंडक्टर के महत्व को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत में सेमीकंडक्टर डिस्प्ले डिजाइन इकोसिस्टम बनाने के लिए 10 बिलियन अमेरिकी डॉलर के प्रोत्साहन योजना शुरू की है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसा है ये? और मैंने अभी Make In India के बारे में कंप्लीट कंप्लीट नॉलेज प्रदान की कि चार स्तंभ हैं इसके, कौन कौन से? नई प्रक्रियाएं, नई अवसर रचनाएं, नए क्षेत्र, नई सोच, है ना, कि भाई सिस्टम कैसा होना चाहिए, उस सिस्टम के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कैसा होना चाहिए, कौन से रीजन में होना चाहिए और किस सोच के माध्यम से होना चाहिए, मतलब कि सब न्यू होना चाहिए। क्लियर? उद्देश्य हमने अच्छे समझ लिया कि विदेशी इन्वेस्टमेंट को, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को आकर्षित करने और चाइना से आगे निकलने के लिए कहीं ना कहीं योजना का अहम रोल भी रहा है। और विनिर्माण क्षेत्र की जो विनिर्माण क्षेत्र है उसका जीडीपी के अंदर भारत की अच्छे से सोलह प्रतिशत से बढ़ाकर पच्चीस प्रतिशत तक की हिस्सेदारी करनी है। परिचय हमने दिया, कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आती है और कब इसे लॉन्च किया गया, ये हमने अच्छे से बताया आपको। 25 सितंबर 2014 को लॉन्च किया गया। किस लिए किया गया कि भारत को ग्लोबल लेवल पर विनिर्माण क्षेत्र में या मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में अग्रणी करना है और साथ ही निवेश को आकर्षित करना है। और ये आता है वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत। ये ना बेसिक क्वेश्चन है दोस्तों, यहां से क्वेश्चन बनते बनते हैं। और कौन सा department? Department for promotion of industry and internal trade, बोले तो उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के अंतर्गत ये कार्य करता है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको अच्छे से भली भांति Make In India जो पहल है वो अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम बात करेंगे PLI के बारे में। अब हम बात करते हैं PLI योजना क्या है, इसके बारे में इसका परिचय लेते हुए इसके अंतर्गत किस प्रकार का प्रोत्साहन किया जाता है और कौन-कौन सी घोषणाएं की गई हैं, उद्देश्य क्या है, इन सभी पर हम अच्छे से चर्चा करने वाले हैं PLI SCHEME को लेकर या PLI इनिशिएटिव को लेकर। देखिए PLI जो है दोस्तों वो एक योजना है जिसके माध्यम से परिकल्पना घरेलू विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ाना, मतलब कि अपने क्षेत्र के देश के अंदर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए और आयात प्रतिस्थापन और रोजगार सर्जन को बढ़ाने के लिए शुरुआत की गई थी। मतलब कि अगर देश के अंदर कोई विनिर्माण क्षमता को बढ़ाता है, यानी कि भारत के अंदर कोई मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में अपना इन्वेस्टमेंट करता है या फिर कोई कंपनी खोलता है, तो उसमें जो सरकार क्या करेगी, PLI यानी कि प्रोडक्टिव लिंक्ड स्कीम के माध्यम से उसे प्रोत्साहन देगी, यानी कि सब्सिडी कह दो एक तरीके से कि उसे प्रोत्साहन देगी जिससे कि वो इंक्रीज कर सके अपनी कंपनी को लेकर। तो घरेलू विनिर्माण क्षमता को यानी डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने और आयात को प्रतिस्थापन यानी कि आयात को हटाकर निर्यात को बढ़ाने और रोजगार सर्जन को बढ़ाने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी।
सरकार ने विभिन्न क्षेत्रों के लिए PLI योजना के मॉड्यूल, PLI योजना के तहत वो एक दशमलव नौ सात लाख करोड़ रुपए निर्धारित किए हैं और बजट 2022-23 में सौर पीवी मॉड्यूल के लिए PLI की ओर से 19,500 करोड़ रुपए का अतिरिक्त आवंटन भी किया था। देखिए, जो फाइनेंशियल ईयर था 2022-23 के अंदर सौर पीवी मॉड्यूल के लिए PLI के माध्यम से 19,500 करोड़ रुपए का भी अतिरिक्त आवंटन किया था सरकार द्वारा। देखिए, ये योजना जो लाई गई थी मार्च 2020 में लाई गई थी, क्योंकि उस टाइम कोविड टाइम चला हुआ था दोस्तों, और विश्व की डिपेंडेंसी सारी की सारी चाइना के अंदर, चाइना पर थी, क्योंकि चाइना के अंदर ही विश्व की सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर डेवलप किया गया है और सभी कंपनियों ने वहां पर इन्वेस्टमेंट किया गया रखा है। अब अचानक ही लॉकडाउन लगने के कारण चाइना से जो गतिविधि हो रही थी विश्व के अंदर वो प्रतिबंधित हो गई। तो तब जाकर दिमाग में आया क्यों ना आपदा को अवसर में कन्वर्ट कर लिया जाए और हमारे देश के अंदर पीएम गति शक्ति और PLI योजना जैसी और सेल्फ रिलायंस योजना जैसी हमारे देश के अंदर स्कीम्स यानी इनिशिएटिव यानी पहले चालू की गई। तो देखिए, PLI योजना कब लागू की गई? ये लागू की गई मार्च 2020 में और लगभग शुरुआत में तीन उद्योगों को इसने लक्षित किया। एक तो मोबाइल सेक्टर को लेकर, मोबाइल एवं संबंध घटक विनिर्माण को लेकर, दूसरा किया इसने विद्युत घटक विनिर्माण को लेकर, और तीसरा किया इसने चिकित्सा उपकरण को लेकर, मेडिकल के क्षेत्र में, है ना। अब योजना के अंतर्गत प्रोत्साहन संबंधी बात करेंगे। वृद्धिशील बिक्री के आधार पर गणना किए गए प्रोत्साहन इलेक्ट्रॉनिक्स और प्रौद्योगिकी उत्पादों के लिए एक प्रतिशत से लेकर महत्वपूर्ण प्रमुख प्रारंभिक दवाओं और कुछ दवा मध्यस्थों के विनिर्माण के लिए 20% तक के होते हैं। उन्नत रसायन सेल बैटरी, कपड़ा उद्योग या कपड़ा उद्योग नहीं, कपड़ा उत्पाद और ड्रोन उद्योग जैसे कुछ क्षेत्रों में दी जाने वाली प्रोत्साहन राशि की गणना पांच वर्षों की अवधि में उसकी बिक्री, उसके प्रदर्शन और स्थानीय मूल्यों के संवर्धन के आधार पर की जाने वाली है। जो इन्हें प्रोत्साहन राशि प्राप्त होगी, जैसे कि बैटरी के क्षेत्र में, कपड़ा उत्पाद के क्षेत्र में, ड्रोन उद्योग के क्षेत्र में इन्हें जो प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, है ना, तो वो उस वो दी जाएगी पांच वर्षों की अवधि के अंदर कितनी बिक्री की है, क्या प्रदर्शन रहा है और उसका स्थानीय मूल्य क्या था, उसके आधार पर इसको ये प्रोडक्शन यानी प्रोत्साहन स्कीम दी जाने वाली है।
क्लियर? और किन क्षेत्रों के लिए PLI योजना की घोषणा की गई, इस पर चर्चा करने वाले हैं अब हम। अब तक सरकार ने automobile, auto components, electronics, IT hardware, दूरसंचार क्षेत्र, फार्मास्यूटिकल्स, सौर मॉड्यूल, धातु और खनन, कपड़ा और परिधान, सफेद सामान, ड्रोन, उन्नत रसायन सेल बैटरी सहित चौदह क्षेत्रों के लिए PLI योजना की घोषणा कर रखी है, है ना। क्वेश्चन बन जाएगा कि निम्नलिखित में से PLI योजना किन किन सेक्टर के लिए है। देख तो इसमें ऑटोमोबाइल या फिर ऑटो कंपोनेंट्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT hardware, दूरसंचार, फार्मास्यूटिकल्स, सौर मॉड्यूल्स, धातु और खनन, कपड़ा और परिधान, सफेद सामान, ड्रोन हो या उन्नत रसायन सेल बैटरी। तो लगभग चौदह क्षेत्रों में PLI योजनाओं की घोषणा कर रखी है। अब बात करते हैं उद्देश्यों के बारे में। सरकार ने चीन और अन्य विदेशी देशों पर भारत की निर्भरता, यानी कि भारत की जो डिपेंडेंसी है वो इन पर से कम करने के लिए ये इस योजना की शुरुआत की गई। कब? मार्च 2020 में। यह श्रम प्रधान क्षेत्रों का समर्थन करता है और इसका उद्देश्य भारत में रोजगार के अनुपात को इंक्रीज करने का है। यह योजना आयात बिल को कम करने, यानी कि जो इंपोर्ट होता है उसको कम करने और घरेलू उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए काम करती है। भाई जाहिर सी बात है, अगर घर के अंदर कोई काम प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो क्या होगा, उसका हम दूसरे देश के अंदर निर्यात कर पाएंगे। उससे क्या होगा, हमारे देश की इकोनॉमी बूस्ट होगी, क्योंकि दूसरा देश उसे फ्री तो खरीदने वाला नहीं है, उसके लिए पैसे देगा और वो पैसा हमारी देश की इकोनॉमी में काउंट होगा, जीडीपी ग्रोथ, और वो होगा हमारी इकोनॉमी बूस्ट करने का एक माध्यम। हालांकि PLI योजना विदेशी कंपनियों को भारत में अपनी इकाइयां स्थापित करने के लिए आमंत्रित करती है। ये बताया ना, PLI योजना जो फॉरेन कंपनीज हैं उनको भारत में अपनी इकाइयां स्थापित करने के लिए आमंत्रित करती है, जैसे एप्पल हो गया है ना, और फेसबुक हो गया, या फिर गूगल हो गया, या फिर यूट्यूब हो गया। इनको भारत के अंदर अपने देश अपनी कंपनियां, अभी सेमिकॉन को लेकर है, है ना, सेमिकॉन 2024 आयोजित किया गया, आमंत्रित करती है और घरेलू उद्यमों को अपनी उत्पादन इकाइयों का विस्तार करने के लिए प्रोत्साहित भी करती हैं। तो इसका काम है प्रोत्साहन देना। अगर कोई काम किया गया है, जैसे बाहर से कोई कंपनी भारत में आती है तो उसके कार्य को अट्रैक्ट करने के लिए या उस कंपनी को अट्रैक्ट करने के लिए ये PLI स्कीम लाई गई। और ऐसे ही make in India, make in India के अंतर्गत PLI उसका एक छोटा सा हिस्सा है, पार्ट है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, Make In India और PLI योजना को मुझे लगता है आपने भली भांति अच्छे से समझ लिया होगा। और कहीं भी आपको कैसा भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा।
मैं जरूर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। उम्मीद है आपको भली भांति अच्छे से समझ में आई होगी Make In India और PLI इनिशिएटिव। तो इनकी फुल फॉर्म भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और रिवीजन करते चलिए। अब बात करते हैं अपने आज के मुख्य एडिटोरियल पर। देखिए दोस्तों, भारत ने Make In India पहल के 10 साल पूरे कर लिए। तो अब हम इस पर बात करने वाले हैं कि Make In India पहल की उपलब्धियां क्या रही और भारत को विश्व में मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पर विकसित करने में कौन-कौन सी चुनौतियां आई हुई है। तो विश्व का सबसे बड़ा दूसरा मोबाइल निर्माता बना है भारत। Make In India पहल का ही नतीजा है कि आज भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल निर्माता बन चुका है। साल 2014 में देश में केवल दो फैक्ट्रियां मोबाइल बनाती थी, अब 200 से ज़्यादा मोबाइल फैक्ट्रियां फैक्ट्रियां मोबाइल बना रही है। इनमें एप्पल जैसी कंपनी भी शामिल है। भारत से मोबाइल निर्यात पिछहत्तर सौ प्रतिशत बढ़ा हुआ है। मतलब कि भारत में जो मोबाइल निर्यात है लगभग पिछहत्तर सौ प्रतिशत बढ़ा हुआ है। 2014 में ये पंद्रह सौ छप्पन करोड़ रुपए कीमत के मोबाइल निर्यात करता था, जो अब वर्तमान समय में बढ़कर एक दशमलव दो लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। मतलब कि 2014 में ये क्या करता था, लगभग पंद्रह सौ छप्पन करोड़ रुपए के मोबाइल निर्यात किया करता था, परंतु अब 2024 की बात करें तो एक दशमलव दो लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। कहने का मतलब ये कितना पिछहत्तर सौ प्रतिशत बढ़ गया। भारत में इस्तेमाल होने वाले निन्यानवे प्रतिशत मोबाइल अब अपने ही प्यारे भारत के अंदर बनाए जाते हैं। देखिए, नई ऊंचाइयों पर पहुंच गया है अपना defence system. Make in India का सबसे ज्यादा असर अपने डिफेंस क्षेत्र में हुआ है। वर्ष 2023-24 में भारत का जो रक्षा निर्यात है वो इक्कीस सौ इक्कीस हजार तिरासी करोड़ रुपए तक पहुंच गया। 10 साल पहले 500-600 करोड़ रुपए हुआ करता था। रक्षा उत्पादन बढ़कर एक लाख सत्ताईस हजार दो सौ चौसठ करोड़ रुपए हो गया। यानी कि जो डिफेंस इंपोर्ट ये नहीं डिफेंस एक्सपोर्ट है उसमें एक बड़ा ही तेजी से इजाफा हुआ है। ये हमारे देश के लिए काफी पॉजिटिव पॉइंट है। PLI योजना अभी हमने बात की। देश में मैन्युफैक्चरिंग क्षमता को बढ़ाने के लिए production linked initiative PLI scheme launch की गई थी। कब? मार्च 2020 में। अब तक PLI SCHEME के तहत अब तक PLI SCHEME के तहत एक दशमलव चार लाख करोड़ रुपए का निवेश आ चुका है। इससे देश भर में आठ दशमलव पांच लाख करोड़ रुपए को वो आठ दशमलव पांच लाख लोगों को क्या एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार मिलेगा। क्लियर। सेमीकंडक्टर में ऊंची छलांग की तैयारी है अभी भारत की। पिछले कुछ वर्षों के दौरान भारत ने सेमीकंडक्टर जैसे अत्यंत महत्वपूर्ण क्षेत्र में तेजी से कदम बढ़ाए हैं। भारत ने इस क्षेत्र में एक दशमलव पांच लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश हासिल किया। प्ला, पांच प्लांट लगाए जा रहे हैं जिनमें रोज सात करोड़ से ज्यादा चिप बनाई जाने वाली हैं। केंद्र सरकार भारत केंद्र सरकार देश में सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम तैयार करने के लिए production link initiative PLI scheme के तहत छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश कर रही है। अब बात करते हैं दोस्तों चुनौतियों की, क्या क्या चुनौती होने वाली है। तो मैन्युफैक्चरिंग की जीडीपी में हिस्सेदारी क्या रहने वाली है। वर्तमान में देश की जीडीपी में मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र की हिस्सेदारी सत्रह प्रतिशत है। 2024 के अंदर जो जीडीपी है उसमें मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र की हिस्सेदारी जो है सत्रह प्रतिशत है और 2014 में भी जीडीपी में मैन्युफैक्चरिंग की हिस्सेदारी करीब सत्रह प्रतिशत ही थी। इस तरह से देखें तो Make In India में मैन्युफैक्चरिंग का देश की जीडीपी में योगदान कुछ भी नहीं बढ़ पाया। तो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना Make In India के लिए एक बड़ी चुनौती है कि भाई कुछ तो दिखाना चाहिए कि जो हमारी जीडीपी है उसमें 2014 में भी 17 प्रतिशत थी इसकी हिस्सेदारी और वर्तमान समय में भी इसकी हिस्सेदारी 17 प्रतिशत थी। कहीं ना कहीं अभी Make In India के सामने मैन्युफैक्चरिंग को जीडीपी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए एक चुनौती है। नेक्स्ट है कुल रोजगार में घटा मैन्युफैक्चरिंग का योगदान। रिजर्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार कुल रोजगार में मैन्युफैक्चरिंग हिस्सेदारी में मामूली सी गिरावट आई है। 2013-14 में कुल रोजगार में मैन्युफैक्चरिंग का जो योगदान रहा है वो ग्यारह दशमलव पाँच छह प्रतिशत था, जो बाईस तेईस में घटकर दस दशमलव छह प्रतिशत रह गया। दूसरे शब्दों में कहें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में रोजगार बढ़ा है, लेकिन Make In India पहले के बावजूद मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर रोजगार पैदा करने में दूसरे सेक्टर को पीछे नहीं छोड़ पाया। वैश्विक निर्यात की बात करें, कहने का मतलब इनका ये था दोस्तों कि कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में जो रोजगार इंक्रीमेंट लेके आना चाहिए था वो मामूली सा डिक्रीज तो हुआ है, परंतु इंक्रीज नहीं हो पाया। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के आंकड़ों के अनुसार वैश्विक निर्यात में भारत की जो हिस्सेदारी है वो बढ़ने की रफ्तार सुस्त हो रखी है। तो देखिए यहाँ पर 2005-6 में कितनी थी, एक दशमलव जीरो प्रतिशत, दो हजार पंद्रह सोलह यानी कि एक दस एक दशक पश्चात एक दशमलव छः प्रतिशत, दो हजार तेईस चौबीस यानी कि एक दशक पश्चात एक दशमलव आठ प्रतिशत तक ही इसका ग्रोथ हो पाया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस प्यारे से सेशन में हमने Make In India संबंधी अच्छे से अपना आज का एडिटोरियल कंप्लीट किया। इसमें हमने Make In India अच्छे से कंप्लीट की और PLI SCHEME अच्छे से कंप्लीट की। साथ ही हमने Make In India के साथ की द्वारा जो एक दशक के अंतर्गत उपलब्धि आई हैं और आने वाले टाइम के लिए और एक दशक के अंदर क्या क्या चुनौती थी जो कि बरकरार बनी हुई है, इनको क्या क्या चुनौती रही है और उपलब्धियां कैसे कैसे क्या क्या हुई हैं, और विवेक देवराय जी द्वारा जो कि इकोनॉमिस्ट है इनके द्वारा भी अपने विचार उत्पन्न किए गए, आदित्य सिन्हा जी द्वारा भी और एम एस मनी द्वारा भी। तो हमारा आज का टॉपिक Make In India को लेकर ही था। तो उम्मीद करता हूं मेरे प्यारे दोस्तों आपको भली भांति बड़े ही अच्छे से बड़े ही मज़ेदार तरीके से आज का ये एडिटोरियल समझ में आया होगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में नई उमंग नई जोश के साथ। आज है एक अक्टूबर और एक अक्टूबर को अपने छोटे छोटे टारगेट सेट करो। पहले पूरे महीने का टारगेट सेट कर लो कि भैया हमें पूरे महीने के अंदर ये किताब दो किताब खत्म करनी है। फिर उसके पश्चात हमें क्या करना है कि पहले तो सिलेबस उठाओ, सिलेबस के साथ साथ उठाने के पश्चात अपने पीवाईक्यू लगाओ, पीवाईक्यू लगाने के पश्चात अब मतलब देखो और देखने के पश्चात अपना टारगेट सेट करो कि इस महीने हमें कितना कवर करना है, इस हफ्ते हमें कितना कवर करके चलना है और छोटे छोटे टारगेट के साथ पर डे हमें क्या क्या टॉपिक कंप्लीट करने हैं, क्या क्या टारगेट सेट करने और उन्हें कंप्लीट कर छोटे छोटे टारगेट सेट करिए, बड़े बड़े नहीं। बड़े बड़े में तो अच्छे अच्छे धुरंधर हार मान जाते हैं कि एक दिन करोगे दूसरे दिन चित हो जाओगे, तो ऐसा नहीं करना। करना क्या है कि आप सबको छोटे छोटे गोल बनाने हैं, गोल बनाकर बड़े गोल तक पहुंचना है, यानी कि सीढ़ी का प्रयोग करना है। ठीक है, तो मिलते हैं फिर मेरे प्यारे दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में नई उमंग नए जोश के साथ। बने रहिए आप Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।